ऑलराइट, तो उम्मीद करता हूँ आपकी जेईई मेंस और नीट की तैयारी अच्छी चल रही है। आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक गॉस के ऊपर एक क्वेश्चन लाया हूँ जो कॉन्सेप्ट ओरिएंटेड क्वेश्चन है और आप गॉस के अंदर उम्मीद कर सकते हैं एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा और गॉस को आप ज़रूर करके जाइए इसीलिए, राइट। तो हम बेसिकली गॉस के बारे में आज बात करेंगे और न्यूमेरिकल ये है कि आपको चार फिगर्स दी गई हैं, figure A B C D, और आपको पता लगाना है कि किस फिगर में हाईएस्ट इलेक्ट्रिक फ्लक्स है और किस गॉसियन सरफेस में लोवेस्ट है। तो रैंकिंग करनी है बेसिकली आपको इलेक्ट्रिकल फ्लक्स की यूजिंग द गॉस लॉ। तो आइए फिगर नंबर ए को देखते हैं। सबसे पहली बात, फिगर नंबर ए के अंदर जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, जिसको आप integral of E dot D A लिखते हैं और ये स्केलर प्रोडक्ट होता है, is equal to Q upon epsilon naught. तो यहाँ पे देखिए जो चार्ज इनक्लोज्ड है फिगर ए के अंदर, दैट इज क्यू। तो the flux in figure A is going to be Q upon epsilon naught. आइए फिगर नंबर बी पे जाते हैं। फिगर नंबर बी के अंदर भी अगर आप चार्ज इनक्लोज्ड देखिए, this is the charge enclosed in the Gaussian surface. तो charge enclosed by this cube is Q upon epsilon naught. Figure number three में जाते हैं। फिगर नंबर थ्री में charge enclosed is three Q by epsilon naught. तो three Q is the charge enclosed by figure number three which is a cylinder. Figure number four में अगर आप जाते हैं तो वहां पे देखिए चार्ज जो है वो गॉसियन सरफेस के आउटसाइड है। सो ये वाला चार्ज जो है this should be always inside the Gaussian surface. अगर सिचुएशन ऐसी होती और चार्ज अंदर होता तो हम यहाँ पे four Q by epsilon naught लिखते और हम बोलते हैं कि डी के अंदर हाईएस्ट फ्लक्स है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये चार्ज फोर क्यू बाहर वाली साइड पे है। अगर चार्ज गॉसियन सरफेस के अंदर ना होके गॉसियन सरफेस के बाहर हो तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिकल फ्लक्स होता ही नहीं है। तो डी को जो है हम करेक्ट कर लेते हैं और डी में क्योंकि charge enclosed is zero, so what we do is we will write a zero in the place of the Gaussian surface. तो ये जीरो लिख दिया आपने इज इक्वल टू जीरो। अब इनको अगर आपको ऑर्गेनाइज करना है तो देखिए फाई सी सबसे बड़ा है, it is greater than phi A which is equal to phi B which is greater than phi D. ये आपने इनकी रैंकिंग कर दी है, देखिए रिलेटिव रैंकिंग इसे बोलते हैं। तो क्वेश्चन में था कि आप इनकी रैंकिंग करिए, तो जिस चॉइस के अंदर ये लिखा हो कि phi C is greater than phi A, वो वाली चॉइस को आप करेक्ट मान के चले।
तो गॉस के मेरे चैनल पे बहुत सारे न्यूमेरिकल हैं, आप उन सारे न्यूमेरिकल्स को देखिए, उनमें से कोई ना कोई न्यूमेरिकल जेईई मेंस और नीट के अंदर ज़रूर आएगा, या तो कॉन्सेप्ट के तौर पे आएगा या वैसे का वैसा ही न्यूमेरिकल आएगा। तो मेरे चैनल पे 1700 वीडियो हैं, जेईई मेंस नीट के बहुत सारे न्यूमेरिकल मैंने सॉल्व करके दिए हैं। कोई भी न्यूमेरिकल छोड़ के मत जाइए, क्योंकि आपकी लाइफ बदल जाएगी अगर आपके चार एक्स्ट्रा क्वेश्चन ठीक हो जाए मेरे चैनल के जो क्वेश्चंस हैं उनकी वजह से, तो आपकी रैंक बदल जाएगी। और अगर आप नीट के स्टूडेंट हैं तो आपके कॉलेज की लोकेशन बदल सकती है। मान लीजिए आपकी एडमिशन कहीं दूर जाके कलकत्ता में हो रही है और आप बॉम्बे में पढ़ना चाहते हैं, तो बॉम्बे में मार्क्स ज़्यादा चाहिए, तो चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा ठीक हुए और आपको अपनी पसंद का कॉलेज मिला। इसी तरह आप आईआईटी दिल्ली में पढ़ना चाहते हैं, लेकिन आपको मिला आईआईटी खड़गपुर, चार क्वेश्चन मेरे चैनल से एक्स्ट्रा ठीक हो जाने से आपकी रैंक पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। इसलिए कोई भी क्वेश्चन, कोई भी कॉन्सेप्ट मेरे चैनल पे आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट होगा आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का। तो अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आप गूगल पे जाके इंस्टीट्यूट ऑफ Conceptual Physics को ढूंढें और आपको दिख जाएगा कि किस तरह से मैं उसको पढ़ाता हूँ और किस तरह के क्वेश्चंस उस पर सॉल्व हैं। मेरे यूट्यूब चैनल पे आप देख के मतलब you will be surprised the the number of solved questions. The beauty is not only I do the question but I also you know make you understand. मैं समझाता भी हूँ कि मैंने ऐसा क्यों करा, सिर्फ सॉल्व नहीं करता मैं, मैं रीजनिंग भी दूंगा। बाकी जगह पे आप देखेंगे तो सिर्फ सॉल्व कर दिया, रीजनिंग गायब है। मेरे चैनल पे रीजनिंग भी है और सोल्यूशन भी अवेलेबल है। मेरी प्लेलिस्ट जो है गॉस या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, उसको ज़रूर देख लें। बहुत सारे क्वेश्चन, करीब 200-250 क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और गॉस के ऊपर मैंने करे हुए हैं। So thank you very much.